नमस्कार दोस्तों, TheFactEye में आपका स्वागत है। दोस्तों, आज हम आपको एक ऐसी बेटी के साथ मिलवाएंगे जिन्होंने समाज के लिए किया है अनोखा कार्य है। किस तरीके से ये समाज हित के लिए आगे आए हैं। इनका फर्स्ट, अ, जो एटीन्थ बर्थडे था, उस बर्थडे पे इन्होंने ऐसा क्या किया है, अ, जिसकी वजह से आज हम चर्चा कर रहे हैं। जानेंगे इनके साथ सीधी बातचीत करके। नमस्कार मैम, आपका नाम?
अमनप्रीत कौर।
कहाँ से आए हो मैम आप?
घग्गा।
घग्गा से।
हाँ जी।
मैम, क्या प्लान था आपका और क्या इम्प्लीमेंट आपने किया अपने एटीन्थ बर्थडे पे?
अ, पहले मैंने कभी ब्लड डोनेट नहीं किया था, तो फर्स्टली मैंने सोचा हुआ था कि मैं अपने एटीन बर्थडे पर ब्लड डोनेट करूँगी, जिससे मतलब कि, अ, हमारा जो ब्लड सर्कुलेशन है वो अच्छा होता रहता है। अ, जैसे कि हम बहुत सारी बीमारियों से बचे रहते हैं। हमें पिताजी ने बहुत सारा कुछ सिखाया है कि हमें मानवता भलाई के कैसे कार्य करने हैं, अ, कैसे गरीब लोगों की मदद करनी है, खून दान करके कैसे हमें फ़ौजियों को बचाना चाहिए। तो ऐसे करके मैंने अपने एटीन बर्थडे पर अपना फर्स्ट टाइम ब्लड डोनेट किया।
कैसा महसूस कर रहे हो आप?
बहुत अच्छा महसूस कर रहे हैं।
डर नहीं लगा आपको?
नहीं, अच्छे काम करने के लिए डर किस बात का।
नहीं, आजकल बच्चे सुई से डरते हैं, आपको बिल्कुल डर नहीं लगा?
नहीं, हमें बिल्कुल डर नहीं लगा।
मैम, आज भी आप dera sacha sauda में खड़े हो, कितने दिनों के लिए आप यहाँ पर आए हो?
हम एक हफ्ते के लिए आए हैं सेवा पे।
एक हफ्ते के लिए आए हो।
हाँ जी।
मैम, आज के समय में कोई बाई बाई को खून नहीं देता है, आप दूसरों के लिए ब्लड डोनेट कर रहे हो और आपने एटीन्थ बर्थडे से स्टार्ट कर दिया है, क्या कहना चाहोगे आप?
ये हमें हमारे गुरुजी ने ही सिखाया है कि हमें एक दूसरे की, एक दूसरे की कैसे हेल्प करनी चाहिए, कैसे उनकी ज़िंदगी बचानी चाहिए।
कैसा महसूस होता है आपको?
बहुत अच्छा महसूस होता है, जैसे हमें Guru पापा हमें गाइड करते हैं, हम वैसा काम करते हैं।
मैम, और क्या कहना चाहोगे Saint Dr. Gurmeet Ram Rahim Singh Ji Insan के लिए आप?
बस मैं तो यही कहना चाहूँगी कि आज के समय में हमारे गुरुजी की देश को बहुत ज़रूरत है। जैसे कि वो मानवता भलाई के बहुत सारे कार्य चला रहे हैं, जिससे हमारे देश को बहुत फ़ायदा हो रहा है। तो मैं तो बस यही कहना चाहूँगी कि हमारे गुरुजी जो कार्य करते हैं वो हमारे देश की हित भलाई के लिए होते हैं।
ज़रूरत लगती है मैम उनकी?
हाँ जी, बहुत ज़्यादा ज़रूरत है आज के समय में।
मैम, उनके ना रहने से कैसा प्रभाव पड़ रहा है समाज के ऊपर?
अ, जैसे कि आप लगा लो कि नशे नशे बहुत सारे बढ़ रहे हैं, तो अभी हमारे गुरुजी एक महीना आए थे तो उन्होंने कितने सारे नशे नशे छुड़वाए और उनको अ, एक अच्छी ज़िंदगी दी ऑनलाइन के माध्यम से। तो मैं तो यही कहना चाहूँगी कि उनकी यहाँ बहुत सख्त ज़रूरत है।
सरकार से अपील क्या करोगे?
मैं तो सरकार से ये अपील करती हूँ कि हमारे गुरुजी को जल्दी से जल्दी बेगुनाह बाहर निकालें, क्योंकि वो हमारे देश के लिए बहुत सारे कार्य कर रहे हैं, जिससे हमारा देश एक टॉप लेवल पर जा सकता है।
जी मैम, और लास्ट में जो भी उनके बारे में दूसरी तरफ जो बातें उठाई गई हैं उसके बारे में आप पब्लिक को क्या कहना चाहोगे?
मैं तो बस यही कहना चाहूँगी कि वो सब कुछ झूठ है, सरकार की साजिशें हैं, जैसे कि हम कह सकते हैं कि उनको एक झूठे केस में फंसाया गया है, क्योंकि वैसे आप देख सकते हैं कि हमारे डेरा सच्चा सौदा में कैसे कार्य चलते हैं, एक दूसरे की कैसे मदद करते हैं। तो बस मैं तो यही कहना चाहूँगी।
जी मैम, बहुत बहुत धन्यवाद। दोस्तों देख सकते हो लोग अपने बर्थडे पे पार्टीज़ मनाते हैं, क्लब्स में जाते हैं, खूब पैसा खर्च करते हैं, लेकिन वहीं पर आज इस बेटी ने अपने बर्थडे पर, एटीन्थ बर्थडे पर ये डेरा सच्चा सौदा में पहुंची हुई हैं। यहाँ पर सात दिनों के लिए आई हैं और इन्होंने खूनदान किया है, लोगों की ज़िंदगी बचाने का काम किया है, समाज हित के लिए करा है। आप लोग सोचिए किस तरीके से ये लोग समाज हित के लिए आगे आ रहे हैं। इनका कहना है कि संत जी के कहने पर ये लोग ऐसे काम करते हैं। ये है वो सच जो आपने उस तरीके से पब्लिक में नहीं देखा होगा जो media में दिखाया गया था। एक तरफ किस तरीके से संत जी के कहने पर लोग ज़िंदगियां बचा रहे हैं और लोग मांग कर रहे हैं कि हमारे समाज को नशे से दूर करने के लिए, हमारे देश को टॉप लेवल पर लेकर जाने के लिए संत जी समाज में आए, ताकि जो हर जन, हर नौजवान दूसरों के लिए खूनदान करे और ज़िंदगियाँ बचाए। आपकी क्या राय है जरूर डालिएगा कमेंट बॉक्स में। ऐसी महान सोच के लिए देखते रहिए इस चैनल को जनता की आवाज़ के साथ TheFactEye को। बहुत बहुत धन्यवाद।